हेलो गाइस, मैं आप लोग के लिए इसका लास्ट पार्ट लेकर आ गई हूँ, जिसके स्टार्टिंग में हमें सैंगसी दिखाई जाती है जो अपने कंपटीशन की तैयारी कर रही होती है, मींस उसका प्रोजेक्ट बना रही होती है। और दूसरी तरफ जोशु दिखाया जाता है जो अपनी कंपनी बनाने के लिए जगह देख रहा होता है, कई जगहों को देख रहा होता है, पर एक फाइनली उसे जगह पसंद भी आ जाती है और फिर उस जगह को सेट वगैरह करता है, जिस चीज की जरूरत होती है उस चीज को लेकर आता है। और उसने अपने काम में न्यू न्यू लोगों को भी रखना होता है तो वो इसलिए इंटरव्यू भी लेता है। और सैंगसी उसकी रूममेट दिखाई जाती है, जिन दोनों ने ही प्रोजेक्ट बना लिया था। अब इन दोनों के सबमिट करने की बारी आती है, दोनों एक साथ ही सबमिट करती हैं। सबमिट करने के बाद काफी खुश हो जाती हैं कि फाइनली हमने अपना काम कंप्लीट कर लिया, अब इनको बस रिजल्ट्स का वेट था। और दूसरी तरफ हमें जाशु दिखाया जाता है जो संज्ञान अपने दूसरे फ्रेंड के साथ होता है। इतने में जाशु का तीसरा फ्रेंड भी आ जाता है जो इतनी दूर से सिर्फ जाशु की वजह से आया था, क्योंकि जाशु को उससे हेल्प चाहिए थी। ये सभी दोस्त मस्तियां वगैरह कर रहे होते हैं, बातें वगैरह कर रहे होते हैं और जाशु संज्ञान से कहता है कि मैं तुम्हारे पेरेंट्स से मिलना चाहता हूँ। तो संज्ञान कहता है कि सच में? तो वह कहता है कि हाँ, मैंने सोच लिया है, मैं उनसे जाके सैंगची के बारे में बात करूंगा और देखो हम फैमिली बन जाएंगे और तुम मेरे भाई बन जाओगे। इसी तरह उसे भाई भाई कह कहकर तंग कर रहा होता है। बाकी दोस्त भी संज्ञान को तंग करने लगते हैं। इतने में जाशु का सैंगची की कॉल आती है तो सैंगची की कॉल उन्हें दिखाकर कहने लगता है कि तुम लोग तंग तो नहीं होगे? तो सभी कहने लगते हैं कि हाँ हम होंगे, पर फिर भी जाशु उनके सामने कॉल अटेंड कर लेता है और सैंगची से बात वगैरह करता है, उससे खाने वगैरह का पूछता है कि तुमने खा लिया। और सभी दोस्त उसको देखे जा रहे होते हैं कि देखो किस तरह बातें करने लगे हुए हैं। अपनी सिस्टर की कॉल के बाद संज्ञान उसे कहता है कि फिर कब आ रहे हो मेरे घर पर? तो वो कहता है कि जब भी तुम्हारे मॉम डैड फ्री हो तुमने मुझे बताना है, उन्हीं से तुमने टाइम लेना है। और फिर जाशु को टाइम मिल जाता है और सैंगची के घर पर पहुंच जाता है। उससे आगे से लेने के लिए संज्ञान आता है तो संज्ञान को कहने लगता है कि तुम मेरे साथ बैठोगे और तुमने वहाँ पर कोई भी उल्टी सीधी बात नहीं करनी। तो वह कहने लगता है कि ठीक है, नहीं बोलूंगा, और उसको अपने साथ अंदर ले जाता। अंदर जाते साथ ही सबसे पहले मिलने के लिए सैंगची की मॉम आती हैं, जो उसे कहने लगती कि तुम इतना सब कुछ क्यों लेकर आए हो, इसकी कोई जरूरत नहीं थी। और फिर इसके बाद सभी इकट्ठे बैठकर खाना खाने लगते हैं, जिसमें जाशु को समझ नहीं आ रहा होता कि बात कैसे करूं, और फिर वहाँ से वॉशरूम का कहकर चला जाता है। और खाने के बाद सब इकट्ठे बैठकर टी पी रहे होते हैं। वहाँ पर अब जाशु सैंगची के बारे में बात कर लेता और कहने लगता है कि आपने पहले मुझसे एक बात की थी, पर मुझे उस बात का मतलब समझ आ गया है, मैं इसीलिए यहाँ पर आकर अपना काम करने लगा हूँ और मैं सैंगची के साथ सच में सीरियस हूँ, मैं उसको कभी भी धोखा नहीं दूंगा, बल्कि ये सब मैं उसके और अपने फ्यूचर के लिए कर रहा हूँ। अब इतनी बातें सुनने के बाद सैंगची के डैड कहने लगते हैं कि जो पहले मैंने तुम्हें बात कही थी वो हमारी वजह से नहीं, बल्कि मैंने ये बात सैंगची के लिए की थी ताकि उसको आगे जाके किसी भी तरह की कोई भी मुसीबत ना देखनी पड़े। तो जाशु कहने लगता है कि मैं समझ गया हूँ। और फिर जाशु स्टार्टिंग से लेकर सैंगची के साथ हर गुजारी हुई मेमोरी को याद कर रहा होता है और उसी को याद करते हुए उसके मॉम डैड से कह रहा होता है कि उसने हमेशा मेरा साथ दिया है, कभी भी मुझे नहीं छोड़ा, बल्कि वो छोटी थी उसने बड़ा बनकर दिखाया है। और इसी के बाद इन दोनों के रिलेशन के लिए सैंगची के मॉम डैड तो उसे हाँ कर देते हैं। तो जाशु कहने लगता है कि आज पता लगा है कि इतने अच्छे मॉम डैड होना लाइफ में कितना जरूरी है। तो साथ में बैठा संज्ञान कहने लगता है कि तुम्हें मैं नहीं नजर आ रहा, तुम्हें इतना अच्छा भाई भी तो मिला है। तो जाशु उसकी बात पर हंसने लगता है। फिर दोनों घर से कूड़ा उठाकर बाइक फेंकने के लिए जा रहे होते हैं और संज्ञान उसे बातें सुना रहा होता है। उन्हीं बातों में जाशु से कहता है कि थैंक्स, तुमने मेरा बहुत साथ दिया है। फिर आगे जाके जाशु को याद आता है कि इसी रास्ते से हम इसी तरह कूड़ा उठाए हुए जा रहे थे और पहली बार मैंने तब सैंगची को देखा था। और हमें एक पुरानी बात भी उनकी दिखाई जाती है जब दोनों एक साथ इसी रास्ते से जा रहे होते हैं तो जाशु उसकी उसकी बहन के बारे में बात कर रहा होता है और कहता है कि तुम्हारी बहन ने पेरेंट्स मीटिंग के लिए मुझे कहा है। और वो वाला टाइम भी दिखाया जाता है जब सैंगची ने छोटे होते जाशु को कहा था, पर जाशु ने उसे प्रॉमिस भी कर लिया था, इसीलिए उसके भाई को कह रहा था कि तुम चले जाना ना, मैंने उसे प्रॉमिस कर लिया है। तो वो कहता है कि इसीलिए वो मेरी इतनी खिदमतें कर रही थी। तो जाशु कहने लगता है कि तुम जाओगे ना उसकी पेरेंट्स मीटिंग में? तो वो कहने लगता है कि मैं तो नहीं जाऊंगा। पर जाशु कहते है कि मैंने तो उससे प्रॉमिस कर लिया था। पर संज्ञान कहने लगता है कि तुमने प्रॉमिस किया इसलिए तुम ही जाओ, ऐसे कामों में मुझसे नहीं जाया जाता। इसी बात पर दोनों हंसते हुए जा रहे होते हैं। और फिर जाशु घर वापस आने के बाद काफी खुश होता है और सैंगची को वीडियो कॉल भी करता है। सैंगची उससे बात कर रही होती है, जाशु उसको उसकी और अपनी पिक दिखाने लगता है जो एक साथ होते हैं ग्रेजुएशन के टाइम वाली। सैंगची उसके फेस को देखकर कहने लगती है कि तुम आज काफी खुश हो, क्या हुआ? तो वो कहने लगता है कि हाँ खुश तो हूँ मैं। तो फिर वो पूछने लगती है कि अच्छा बताओ किस बात पर खुश हो? तो वो उसे कहने लगता है कि आज मैं तुम्हारे पेरेंट्स से जाकर मिला था। तो सैंगची कहने लगती है कि उन्होंने हमारे अगेंस्ट कोई भी बात नहीं की। तो जाशु कहने लगता है कि तुम कितनी स्मार्ट हो। और फिर सैंगची पेरेंट्स वाली बात को छोड़कर उससे पूछने लगती है कि क्या तुम इस मंथ के लास्ट में फ्री हो? तो वो कहते हैं कि क्यों? तो वो उसे बताती है कि मैंने फर्स्ट प्राइज विन किया है और उसका प्राइज हमें मंथ के लास्ट में मिलेगा, तो तुम क्या यहाँ पर आओगे? तो जाशु कहने लगता है कि नहीं मैं नहीं आ सकता, अभी अभी मैंने कंपनी स्टार्ट की है तो मुझे बहुत से काम है, तो सॉरी मैं नहीं आ पाऊंगा। तो सैंगची कहने लगती है कि कोई बात नहीं। और फिर इनका वीडियो कॉल वाला Romance स्टार्ट हो जाता है और इसके बाद प्राइज वाला डे भी आ जाता है जहाँ पर सैंगची मोबाइल यूज कर रही होती है। उसको जाशु का मैसेज आता है कि क्या तुम्हें प्राइज मिल गया? तो वो कहती है कि नहीं अभी नहीं मिला। उसकी फ्रेंड पूछने लगती है कि तुम्हारा बॉयफ्रेंड नहीं आया? तो वो कहती है कि वो थोड़ा बिजी है। और जाशु के मैसेज को सैंगची इग्नोर कर रही होती है। फिर उसे एक पिक बनाकर भेजने लगती है। इतने में पीछे से जाशु के आने की वजह से कुछ लड़कियां कह रही होती कि ये लड़का कौन है इतना हैंडसम। और जाशु जो सैंगची के क्लोज में आकर कहता है कि तुम क्या अपनी क्लासमेट्स को मेरे बारे में नहीं बताती कि मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड हूँ? पर सैंगची तो उसे देखती की देखती रह जाती है। और जाशु से पूछता है कि क्या साथ वाली जगह खाली है? तो सैंगची की फ्रेंड कहती है कि हाँ हाँ खाली है, आप बैठ जाओ। तो जाशु साथ में बैठ जाता है और उसको मैसेज करने लगता है कि तुमने इतना कोई रिएक्ट नहीं किया, तुम क्या मेरे आने से खुश नहीं हो, क्या तुमने मुझे मिस नहीं किया? तो सैंगची कहती है कि तुम यहाँ पर क्यों आए, तुमने तो नहीं आना था। वो कहता है कि मैं तुम्हारे लिए यहाँ पर आया हूँ। तो वो उसे पूछते है कि किस टाइम पर आए? तो वो बताता है कि सुबह की फ्लाइट से। तो इनकी छोटी छोटी बातें चल ही रही होती हैं। तो साथ वाली फ्रेंड भी ग्रुप में मैसेज कर देती है कि क्या मैं यहाँ पर क्या लेने आई हूँ। तो सैंगची उसके मैसेज के बाद उसकी तरफ देख के स्माइल करने लगते हैं। फिर जाशु को कहती है कि क्या हम पीछे जाकर बैठ जाएं? जाशु कहते हैं कि हाँ ठीक है। और फिर जाशु के साथ जाते हुए अपने फ्रेंड को बाय करके चली जाती है कि सॉरी मैंने तुम्हें तंग किया।
दोनों जब पीछे आकर बैठ जाते हैं तो दोनों को बात तो आ नहीं रही होती, पर दोनों एक दूसरे की तरफ देखने लगते हैं। इसी देखने में सैंगची से कहने लगते हैं कि तुम इसीलिए आज इतना तैयार होकर आए हो। तो वह कहता है कि हाँ, क्यों अच्छा नहीं लग रहा। और फिर अपने टाई के बारे में कहने लगता है कि काफी टाइट लग रही है। ये सुनकर सैंगची उसकी टाई ठीक करने के लिए जाती है, पर जोशु ने तो उसे अपने पास किस करने के लिए बुलाया था। अब इस किस के बाद तो सैंगची दूसरी तरफ देखने लगती है कि कोई हमें देखता नहीं रहा था। अभी जोशु को कुछ बोलने लगती है तो जोशु कहने लगता है कि अगर तुम्हें किसी करनी थी तो इस तरह बहाने लगाने की क्या जरूरत थी, वैसे कह देती। अब सैंगची कहने लगती कि क्या मतलब मैंने, और फिर उसकी तरफ देख कर हंसने लगती है कि चलो ठीक है मान लिया। फिर जोशु कहने लगता है कि असल में मैं तुम्हें मिस कर रहा था, इतने टाइम बाद तो तुम्हें देखा है। तो सैंगची आगे से मिस यू टू नहीं बल्कि हाँ कह देती है। तो जोशु कहने लगता है कि क्या मतलब, तो वो कहती है कि हाँ मैंने भी तुम्हें मिस किया। और फिर जब जोशु से देखने लगता है तो सैंगची स्माइल करने लगती है। और इतने में जोशु को बैक स्टेज भी बुलाया जा रहा होता है क्योंकि जोशु ही इस प्रोजेक्ट को रिप्रेजेंट कर रहा था और साथ ही साथ उसने फर्स्ट प्राइज भी देना था। तो सैंगची उसके बाल वगैरह सेट करके उसे भेज देती है। और फिर जब जोशु को स्टेज पर बुलाया जाता है तो सैंगची उसकी वीडियो बनाने लगती है, पर उसको किसी भी साइड से जोशु ठीक से नजर नहीं आ रहा होता। तो जोशु भी अपना माइक आगे ले आता है और फिर बाकी सबसे सॉरी करने लगता है, कहता है कि मेरी गर्लफ्रेंड को ठीक से एंगल नहीं मिल रहा था, तो आई थिंक मुझे लगता है कि आपने उसको ब्लॉक किया हुआ है। ये सुनते ही जो आगे खड़ी थी वो साइड पर हो जाती है और सैंगची तो इस बात के बाद जल्दी से अपना फोन रख देती है और बाकी सब फ्रेंड्स तो उसके लिए इतना खुश हो रही होती हैं। और फिर सैंगची के प्रोजेक्ट को चलाया जाता है, जो प्रोजेक्ट सैंगची और जोशु की लाइफ पर ही था। जोशु को तो वो प्रोजेक्ट काफी अच्छा लगता है। फिर कहता है कि फर्स्ट प्राइज की विनर सैंगची को स्टेज पर बुलाया जाता है। जैसे सैंगची उठकर स्टेज पर आती है तो जोशु उसे प्राइज देता है और फिर उनकी एक ग्रुप फोटो होनी होती है जिसमें जोशु सैंगची को पकड़कर पिक बनवाता है। और फिर ये सब जब ग्रेजुएट हो जाते हैं तो इस चीज को सेलिब्रेट करने के लिए सभी बाहर आते हैं। इनके साथ जोशु भी होता है जो इनकी वीडियोस वगैरह बना रहा होता है। और फिर सब जब थक कर लेट जाते हैं तो खुश भी हो रहे होते हैं कि हम ग्रेजुएट हो रहे हैं, पर उदास हो रहे होते हैं कि हम इलादा हो जाएंगे। इसी में सैंगची निंग के बॉयफ्रेंड के इशारे को देखते हैं कि निंग को यहाँ से भेजो। तो सैंगची भी कहती है कि निंग तुम्हारा मेकअप नहीं ठीक, मेकअप को ठीक करके आओ, देखो हमने पिक्स भी तो बनानी है। तो वो ये बात सुनते साथ ही अपने फ्रेंड के साथ वहाँ से मेकअप ठीक करने के लिए चली जाती है। बाकी फ्रेंड्स भी इस प्लान में शामिल थी। उसके जाने के बाद सभी उसके बॉयफ्रेंड के साथ मिलकर उसके लव कन्फेस की तैयारी वगैरह करने लगते हैं, उसके लिए हार्ट बनाते हैं। और फिर निंग की भी आंखें बंद करके उसे लेकर आया जा रहा होता है। सैंगची उसे जैसे पकड़कर अंदर लेकर आती है तो आंखों के आगे से हाथ हटाने पर निंग सैंगची के लिए इतना खुश हो रही होती है क्योंकि ये सब निंग के लिए नहीं था बल्कि सैंगची के लिए था। इतने में पीछे से जोशु भी आ जाता है फ्लावर लेकर और जैसे ही सैंगची जोशु को देखती है तो दूसरी तरफ से देखते है कि उसके मॉम डैड और सांग्यान भी वहाँ पर आ गए हैं। उसके मॉम डैड तो उसे देखकर काफी खुश हो रहे होते हैं। और फिर जोशु भी उसे कहने लगता है कि मेरी लाइफ में तुम्हारे आने के बाद मुझे पता लगा है कि मैं भी अच्छा इंसान हूँ, मुझे भी कोई प्यार कर सकता है। ये कहते हुए जोशु रोने लगता है तो सैंगची उसके आंसू साफ करने लगती है। और फिर जोशु नीचे बैठ के उसकी तरफ रिंग करता है और कहने लगता है कि क्या तुम मुझसे शादी करोगी। सभी उसे कहने लगते हैं कि हाँ करो। उसके डैड भी कहते हैं कि हाँ करो। तो सैंगची जोशु से फ्लावर पकड़ लेती है और फिर अपना हाथ भी रिंग के लिए आगे कर देती है।
जैसे सैंगची रिंग पहन लेती है तो सभी उसके लिए बहुत खुश हो रहे होते हैं और फिर सभी कहने लगते हैं कि किस करो और फिर जाओशु और सैंगची दोनों किस कर लेते हैं। दोनों इसके बाद घूमने लगते हैं। जाओशु कहने लगता है कि तुम्हें एक और बात बताऊं, मैं भी तुम्हें तुम्हारे लाइक करने से पहले लाइक करता था। और फिर हमें इनकी मेमोरीज दिखाई जाती हैं। इन मेमोरीज के बाद सैंगची जब अपने रूम में जाती है तो जाशु उसकी पहले से चीजों को देख रहा होता है। जैसे जाशु सैंगची की तरफ देखता है तो उसको वही पहले वाला जाशु याद आता है जिसने पहली बार सैंगची की तरफ ऐसे ही देखा था। और फिर जाशु से पूछने लगता है कि तुमने अभी तक एक स्टार क्यों रखा हुआ है, अब ऐसा क्या रह गया है जो तुम छुपा रही हो। तो सैंगची उसके पास आते हुए कहने लगती है कि तुम क्या देखना चाहते हो, तो वो उस स्टार को खुद खोल के दिखाती है। और इसी के बाद सैंगची जाशु को किस कर लेती है और यहीं पर हमारे इस क्यूट से ड्रामे की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। ड्रामे के बारे में जरूर बताना कि आप लोगों को ये कैसा लगा और इसकी एंडिंग कैसी लगी। और हाँ, मुझे इंस्टा पे भी फॉलो करना, यहाँ पर तो सब्सक्राइब कर ही रहे हो तो इंस्टा पे भी फॉलो कर लेना। और हम मिलेंगे एक न्यू Drama में। Okay, bye bye.